तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि इसकी अप्लाइड मैथमेटिक स्थाल की ठीक है जो इसकी अपनी एक्सरसाइज वह कौन सी है 8.1 एक्सरसाइज है इससे पहले 8.1 एक्सरसाइज है काफी सारे कुश्चिन को हम लोग सौल कर चुके थे ठीक है जो इसका मैं आपको प्रूब भी दे देता हूं ठीक है तो यहां पर आप यह देख सकते हैं आपका आपका कुश्चन पेपर है जिसमें आपसे यह कुश्चन पूछा गया था जो कि आईलर प्रमेश से आपका होगा और किस चीच का आपका पार्शल डिफ्रेंट्रेशन का है यू बराबर 10 inverse x square plus y square upon x plus y सिद्ध कीजिए कि x double u upon double x plus y double u upon double y बराबर 1 by 2 sin 2u तो दोस्ति इस question को मैं आभी आपको solve करके भी बताऊँगा जो कि 5 अंबर पर आया है और काफी अदा important topic है आपका ठीक है तो वीडियो को सुल सुल लेकर लाज सक देखते रहिए अगर चैनल पढ़ने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रूस कीजिए ताकि ऐसे ही आने वाले जो वीडियो की नॉटिफिकेशन वो आपको मिलती रहे ठीक है तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले बात कर लें हम लोग समघाती फलन आपके होते क्या है होमोजीनियस फंक्शन ठीक है ऐसे फलन जिसमें प्रतेक पद आशमान घात का हो ठीक है समघाती फलन कहलाते हैं मतलब कि ऐसे फलन जिसमें प्रत्यक्त समान घात का हो, मतलब एक ही घात का हो, क्या कहलाएगा आपका समघाती फलन कहलाते हैं, ठीक है? एक्स तथा वाई में एनवे घात के समघात फलन को यू बरागवर एक्स की पावर एन, फाई, वाई एक्स के रूप में व्रेक्ट किया जा सकता है, ठीक है दोस्त, अब मालीजे आपके एक क्विस्चन दिया गया, एक्जाम्पल के तोर पर है, उसके बाद मैं आपको जब क क्विस्चन सौल कराऊंगा तो उसमें सब कुस डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, एक्स कामा वाई बराबर एक्स कामा वाई बराबर एक्स स्कार प्लस बी वाई स्कार प्लस टू एच एक्स वाई ठीक है, आपको ऐसे ही क्विस्चन मिलेंगों तो उसमें आपको करना क च्तॉھ गकर तोस्थ एकस्सक्रां कर सुस्ट क्या करने हैं, च्तूज़ उसकल अठिक है जूसक्च है क्या च्च्स सबसे बड़ी घात वाला,уск्यैकर अचे सब्सक्रांई तो्स्थ च्तूज़ च्ц Кणा अठिक है टूंने यहां पर एकस्सक् Reach कॉमन ले-लिया ठीक है तो ब टाक को समाज में आ गया अब अगर हम लोग इसको थोड़ा सा सही form पे लिख दे x square a plus 2hy upon x plus b y upon x square ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते सब की जो घाते हैं दोस्त वो समान है इसकी घात कितनी है y की घात 1 है और x की घात भी 1 है और यहाँ घात देखिये 2 और x की घात भी 2 है तो सब की घाते क्या समान है ओ कर दोस्ता जब इसकी घात आप यहाँ पर आप क्या सकतें आपको समख भे नुमेरिकलस बताऊं गारों सब कुछ किर्दे कर दों ईसकी घात है रगारे की दूंग कर दूँग ant YouTube में आपको किसी ने भी तब नहीं बताई होगी और काफी लेंथी वो लोग सॉल्व कराते हैं मैं विल्कुल इजी तरह से आपको बताने वाला हूँ ठीक है तो नेक्स्ट वाला जो इसका है उसको देख लेते हैं क्या है आपका जो अब आईलर प्रमें आपकी क्या होती है अब उसकी बात कर लेते हैं हम लोग ठीक है दोस्त अब आपकी जो आईलर प्रमें उसकी बात कर लें क्या है इसे ठीक है तो इसका जो स्टेटमेंट है कथन क्या होता है उसकी बात कर लें यदि यू एन वे घात का एक्स से तथा वाई में शमघाती फलन हो तो कहने का X तथा Y में समगाती फ़लन हो तो क्या होगी आपकी आईलर प्रमे X डिवर U upon डिवर X प्लस Y डिवर U upon डिवर Y बराबर N into U ये आपकी क्या होती आईलर प्रमे होती दोस्त बस इसको आपको याद रखना है आपकी आईलर प्रमे जो किस फॉर्म में होती है बाकी जीतने भी कुश्चन है ना वो मेरी गरांटी आपको 100% सारे कुश्चन आएंगे समझ में ठीक है दोस्त अब बात कर लेते हैं कुश्चन की आपको आईलर प्रमे समझ में आ गए अब बात करते हैं देखिए यहाँ पर एक कुश्चन आपको दिया गया है और इसके वाद जो आपका एक्जाम पर कुश्चन आया था ना मैं वो भी आपको बताऊंगा भी कैसे सॉल्व होगा पूरा ठीक है तो यहाँ पर जो आपको यह कुश्चन दिया गया है क्या दिया है यदि जड बराबर साइन इन्वर्स एक्स स्कार प्लस वाई स्कार अपॉन एक्स प्लस वाई तो क्या सिद्ध करो की एक्स डिवर जड अपॉन डिवर एक्स प्लस वाई डिवर जड अपॉन डिवर वाई बर तैंजड तो आपको ये question दिया गया है, इसकी साइथा से आपको इतना proof करके लाना है, तो देखिए, ऐसे proof करके आप ला सकते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या guess करना है, इसकी question कि आपको घात ग्यात करना पड़ेगा, दोस्त, ये कितनी घात का function है आपको, ठीक है दोस्त, तो हम लोग क्या कर सकते हैं देखिए अब इसको हम लोग solve करते हैं यहाँ पर यह sin inverse है अगर sin inverse को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्त खाली sin बचेगा तो क्या हो जाएगा यह आपका देखें लिख देते हैं sin z बराबर x square प्लस y square upon x प्लस y यह इतना आपका बच्जा है करेंगे एक लाइन पर हम लोग लिख शक्ते हैं क्या लिख सकते हैं देखिए माना मान इस बराबर इसे रहें क्योंकि हम लोग इसको अलग तरह से question को stall करेंगे और त्रick की तरह करेंगे जोकि हमें तक आपको किशी ने नहीं बताया हो ठीक है यहाँ पर हमुठ किस बराबर मान दोस्त हम इसको U के बराबर पूरे को मान ले रहे हैं U बराबर, आप किसी पे भी मान सकते हैं उसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला U बराबर sin Z बराबर x square plus y square upon x plus y के सबसे बड़ी जो X की घाट हो जिसको क्या करतें दोस्त common ले लेते हैं X की घाट जो सबसे बड़ी इसको common ले लें तो क्या हो जागे यहां पर X square हो जाएगा 1 प्लस Y upon X का क्या हो जागा दोस्त whole square हो जाएगा ठीक है इतना आपको समझ में आ गया नीचे क्या आपका बटे इधर भी बटे में नीचे में X की घाट क्या common ले लेंगे क्या हो जाएगा 1 प्लस Y upon X हो जाएगा ठीक है तो इतना आपको समझ में आजए दोस्त यह वाला X आपका किस से इस X की घाट से कड़ जाएगा यहां पर क्या बचेगा X बचेगा किवड और आप यहां पर देखेंए सब की घाट जो समान है Y की घाट यहां पर कितनी 2 है यहां पर X की घाट कितनी 2 है ठीक है यहां पर Y की घाट कितनी 1 है और X की घाट कितनी 1 है तो कहने का मतलब क्या सब की घाट जो समान है अब यहाँ पर आप एक लाइन पर लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं दो X और Y में एक घात का शमगात एक घात का शमगात फलन है ठीक है इतना आप लिख सकते हैं एक लाइन इतना आपको समझ में आगे हाथ बिलकुल clearly समझ में आएगे अब आपको क्या करना है सिधी सी कहने का मतलब कि है जो आपकी एक घाताई ना यह किसकी value यह n N बराबर 1, ये N पी वैल्यू आपको मिल गई, कि N बराबर 1 आप रख सकते हैं, N की वैल्यू आपको मिल गई, अब हम लोग दोस्त यहाँ दो, क्या करेंगे, अगर इसे आप लिखना चाहें, तो एह 2 वाइंने आपको बताये था, किसमें बताये था, समगाती है फिलन की जो उमने आपको डिफिनिशन बताई तब उसमें बताई है तो आप यहाँ पर उसको क्या ली सकते है यू बराबर साइन जेड अगर आप लिखना चाहें तो परना कोई फरक नहीं पड़ता है एक्स फाई y upon x दोस ठीक है तो यहाँ पर x कितनी ये 1 है तो सिद्धी से कहने के बाद आपको n की value जो मिल गई वो कितनी है 1 आपको इसको लिखने की बाद बाद कोई भी ज़रूरत नहीं है सिद्धी से बात आपको n की value निकाल ली अब आप लोग क्या करेंगे अब आप लोग यहाँ प हम यहाँ पर आईलर प्रमे का यूज करने वाले और बहुत इजी ट्रिक सी बताने वालों questions को ठीक है आप बोलेंगों तो हर question को दो ट्रिक से solve पर सकता हूँ दो method से आईलर प्रमे आपकी क्या होती है अभी हमने आपको बताया था एक्स डेवर यू अपान प्लस वाई डेवर यू अपान डेवर वाई बराबर एन यू दोस्त आपकी यही तो आईलर प्रमे होती थी ठीक है आईलर प्रमे यहाँ तक आपको समझ में आ गया अब हम लोग क्या करेंगे इसके आगे solve करेंगे देखें कैसे solve करते हैं उसकी बात भी कर लेते हैं ठीक है दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर आपको एन की वाईलू पहले ही मिल चुकी थी एन बराबर हमने क्या निकाल रखा है एक निकाल रखा है एक घात का समगाटी फलन है ठीक है दोस्त अब अगर इसके हम आगे बात करें जीकिए नेक्स आपको दिखा देते हैं यू बराबर हमने क्या वाना था यहाँ पर हमने देखिए पहले यू बराबर हमने क्या वाना था यू बराबर साइन जेड तो इस यू की जगह पर इस यू की जगह पर हम कहले सकते है साइन जेड बस यही आपकी ट्रीक है तो इसकी जगह पर हम सा यहां पर फिर से आपका डे में यू की जगा पर हम दो से क्या लिख देंगे साइन जड लिख देंगे थीक है साइन जड अपन क्या हो जाएगा डे वाइट yes अभर यू पर यहां पर आपकी से खेंगे यू की बराबर से क्या मना स收看 दोस्थ जडमान लखा था ठीक है तो इसको लेगी है अब दोस इस पेश काम है अभी फिलाल के लिए कोई काम नहीं अभी इसको हम लोग हटा कर साइडिम लख देते हैं और इसको अच्छे से रख लेते हैं ठीक है ठीक है इत्ता होगे आपको इतना सवल में आ गया अब साइडिम आप हम लोग क्या करेंगे अब लोग हम लोग इसका जो किसके साब पेश में आउकलन कर लेंगे इसका हम लोग आउकलन करेंगे आपको क्या होगा दोस्त को जोगा और इसका जब तक हम करते हैं जब तक वन नहीं आ जाता है तो फिर जडिम पुना आउकलन करेंगे तो क्या होगा दोस्त क्या हो जाएगा ठीक है फिर भीचे प्लेश का निशान लगाएंगे वाई आपका ऐसे ही लिख देंगे solve करा है और बहुत easy method से बदाए ठीक है अब दोस्त आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप यह तो इस से दोनों से cos z को common ले लिजिए या फिर से भाग दे लिजिए पूरे में तो हम क्या करने वाले हैं cos z क्या करते हैं दोनों से common लेकर इधर बटे में भीर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका जो हम यहाँ पर cos z क्या करेंगे common ले लेंगे पूरे से तो आपका क्या हो अच्छेगा x into debor z upon debor x plus debor z upon debor y ठीक है यहाँ पर y जी होगा bracket close पराबर sin z हो जाएगा इतना आपको समझ जाएगा है हाँ तिल्कुल होगा अब हम क्या करेंगे जो आपका cos z इधर into में इधर क्या जाएगा बटे में जाएगा तो इसको लिख देंगे x into debor z upon debor x plus y debor z upon debor y हो जाएगा ठीक है तो इसको cos z जब इधर बटे में आएगा तो क्या हो जाएगा तो आपको समय जाएगा तो इसको sign upon cos क्या होता है दोस्त आपकर 10 होता है तो क्या हो जाएगा x into deborz upon deborx plus y deborz upon debor y बराबर क्या हो जाएगा यह आपकर 10z हो जाएगा दोस्त ठीक है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको proof करके क्याल आने के लिए बोला गया था दोस्त आप से proof करके आपको देख लिजिए आपको दिया गया proof करके क्याल लाने के लिए था x into deborz upon deborx plus y into deborz upon debor y बराबर 10z यह आपको proof करके लाना था जो कि हम proof करके लिया है कितने ही सिर्फ एक नट के अंदर आपको मैं समझाने के लिए थोड़ा सा कर रहा था देर देख लिजिए x into deborz plus deborx plus debor y deborz upon debor y बराबर 10z तो यही प्रोफ परके लिया है तो दो कि हम लिया आए ठीके दोस्त अब बात करते है next question की जो की bold exam पर पूछा कर जैसा मैं आपको paper पर दिखाए था इस question को मैं आपको बताने वालू 5 number fix है आपके ठीक है दोस्तो अपने next question आ चुका है u बराबर 10 inverse x square plus y square upon x plus y फिद्ध कीजिए कि x into debor u upon debor x plus y debor u upon debor y बराबर 1 by 2 sin 2u यह आपका bold exam पर question पूछा गया तो जैसा मैंने आपको दिखाए था पांच number इस question से आपके fix है अगर ऐसे question आपको आते हैं तो bold examper मैं आपको बता दू सिर्फ ऐसे question आपसे पूछे जाते हैं ठीक है जो कि बहुत ज़्यादा easy तरह ऐसे होते हैं अब मैं आपको बता दू इस question को आप solve कैसे करेंगे जैसे मैंने आपको बताया था इस 10 inverse को अगर हम इधर बेचेंगे तो आपको क्या हो जाएगा दोस्त आपका यह 10 u हो जाएगा 10 u बराबर क्या हो जाएगा x square प्लस y square upon x plus y इसका आपको समझ गया गया अब हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग इसको लिख सकते हैं माना आप इसको कुछ भी मान सकते हैं ठीक है दोस्त हम इसको क्या मान ले रहे हैं हम इसको v बगएरा कुछ भी मान लेगे तो आप कुछ भी इसको मान सकते हैं v बराबर 10 u बराबर x square प्लस y square एक्स प्लस यूज है अगर यहां पर यू पहले से दे रखानी है तो कहने का यहां यहां पी माली जो टम यहां पर दे रखा उसको मत मानेगे बस ठीका इतना को समझ भी आ गया है अब हम लोग क्या करेंगे दोस, अब हम लोग इसकी क्या करेंगे, इसका घात निकाल लेंगे, घात, कितनी घात काहिए फलाने तो, क्या करेंगे, एकस की घात जो बड़ी वाल इखाद उती, उसको common ले लेंगे, यहां पर क्या हो जाएगा, 1 प्लस, Y अपॉन, X का स्कुराय ठीका इत्वा वगया बटे इधर से जब X common लेंगे तो क्या हो जाएगा X और यहाँ पर क्या होगा 1 plus Y upon X इस X से इस X की खात आपकी कित्ती हो जाएगी दोस्ते कर जाएगी यहाँ पर आपकी बचेगी कित्ती आपका क्या बचेगा दोस्ते यहाँ पर ये बचेगा आपका tan u這樣 x 1 plus y upon x square ठीक है बटे 1 plus y upon x तो आप सब में देख सकते इस y की घारद कितनी 2 और x की घारद कितनी यहां पर दो और y की घारद कितनी 1 और x की घारद कितनी वने तो दोलों आपके मैं क्या है सम घारदी फ़लान है ठीक है सबकी घाते क्या समाने दोफ आपकी X घातियां पर कितनी है 1 है या आपकी X घाति कितनी बची 1 तो आप यहाँ पर कह सकते हैं क्या कह सकते हैं अभी हमने आपको क्या बदाय था X और Y में एक घात का समगाती फलन है यह भी इतना आपको समझ में आ गया समगाती कहने का बतलब क्या n की value आपको मिल गई n बराबर कितना है one है ठीक है n की value आपको मिल गई तो आप आईलर प्रमे बहुत आशानी से यहाँ पर लगा सकते हैं अब आप लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर अब दोस्त हम लोग लिखेंगे आईलर प्रमे शे जैसा हमने अभी आपको आईलर प्रमे बताया था आईलर प्रमे बहुत ही सिंपल तरह से question को आपको solve करके बता रहा हूँ आईलर प्रमे शे नहीं तो काफिक बड़े-बड़े question solve कर होते हैं ठीक है तो जो हम आईलर प्रमे लिखेंगे तो आपकी क्या हो जाएगी आईलर प्रमे आपकी क्या होती है X into debar V upon debar X दोस्त यहाँ पर अब ख्रहेंगे V कैसे हो गया अभी बताता हूँ प्रके इसको लियू पहले Y फिरदेबर फ्रेट अपान बडिवड y बराबर एन वी ठीक है हमने यहां पर कैसे उए मैं उसकी बात कर लेता हूं दो रह tunnels यह विं आपका कैसे हुआ है मैं इसकी यह पर व माना है क्या है 10U X into debor 10U upon debor X plus Y debor 10U क्योंकि आपको V की value पता है 10U है debor Y बराबर N की value दोस्त अभी हम नहीं रखना है आप रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं V की value आपकी क्या है 10U इतना आपको समझ में आगे है दोस्त बिल्कुल clearly समझ में आया होगा तो comment यार जरूर किया करिए हाँ sir आता है समझ में आप लोग comment नहीं करते हैं ना तो video को like करते हैं comment भी करिए video को like भी करिजिए और चैनल को subscribe भी करिए ठीक है क्योंकि 40 प्लस नंबर दिलाऊंगा मैं आपको मैथ में आपके देख लीजेगा आप यूर्ट तक जुड़े जाता हैंगे नहीं मैं इसको 40 प्लस नंबर दिलाऊंगा गारंटी के साथ बोलना हूं इतना आपको समझ में आगिया अब हम लोग क्या करने वाले है अब इसका हम लोग आउकलन करेंगे ठीक है x into 10u का आपका आउकलन क्या होगा दो 10x का आपका अउकलन क्या होता था 6 square x होता है लेकिन यहापर क्या है 10u है तो इसका उकलन क्या होगा दोस्त आपका 6 square u हो जाएगा ठीक है 6 square u और u का हम फिर से पुना उकलन करेंगे जब तक वर ने हूज़ाद हो तो क्या हो जाएगा आपका ये डेबर U upon डेबर X होगा ठीक है दोस्त फ्लस Y उसी तरह इसमें करेंगे 10U का आपको क्या हो जाएगा 6 square U, U का हम पुना करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा डेबर U upon डेबर Y दोस्त कमेंट पर जरूर बताएगे कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी ये आपको जो N की value में दोस्त अभी क्या निकाली थी? 1 निकाली थी तो N की value जब लग देंगे तो 1 हो जाएगी 1 into 10U और बहुत आशानी से अभी मैं इसको पूरा proof पर के लिए होगा जो आपको बोल्ड एग्जाम पर question आथा और 5 नमबर पर आएथा ठीक दोस्त तो आप क्या करते हैं? अब यहाँ पर 6 square ये तो दोनों से common ले लीजिए या फिर 6 square से पूरे में भाग दे दीजिए दोस्त हम क्या करते है? 6 square common ले लेगे ज्यादा सिंपल रहेगा आपका 6 square U common ले लिया तो आपका क्या हो जाएगा दोस्त? X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y ठीक दोस्त इतना आपका बना बराबर पर क्या है आपका? 10 U जाल ला था इतना आपको समझ में आगे अब हम लोग क्या किया है था हम ले पीछले question दो 6 square जो U either into में तो उदर किसमें जाएगा? आपका बटे में जाएगा उसको चुपचाप से बेज देते हैं गिना सोर किये debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y बराबर अब 6 square को जब उदर बेजें तो क्या हो जाएगा बटे में जाएगा आपका? 10 U upon 6 square U ठीके दोस्त इतना आपको समझ में आगे अब हम लोग क्या करने वाले? 6 square जो आपका U है ना इसको हम लोग क्याल सकते हैं 1 upon cos square U लिख सकते हैं ना तो क्या हो जाएगा आपका? यह cos square U उपर चला जाएगा X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y ठीक है? क्या हो जाएगा दोस्त आपका यह 10 U और 6 square U कैल सकते हैं 6 square U बराबर दोस्त आपका क्या होता है? 6 square U बराबर होता है 1 upon cos square U चेक ही square की जगा पर हम इतना लिख सकते हैं तो दोस्त आपका यह क्या हो जाएगा? into cos square U इतना हो जाएगा ठीक है दोस्त अब इसको छोड़ा सा आगर हम लोग आगे स्वाल करनें तो आपका क्या हो जाएगा? उसकी भी बात कर लेते हैं X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y बराबर 10 U को हम लोग क्याल सकते हैं तो sin U बटे cos U 10 U को इतना लिख सकते हैं तो क्या हो जाएगा आपका यह cos square U तो इससे cos U आपका यह वाला इसकी घाट से कर जाएगा तो आपका बचे क्या sin U into cos U अब इसको आगे solve कर लेते हैं ठीक है मैं आपको आगे solve करके बटाता हूँ ठीक है दोस्त तो यहां तक आपको समझ में आगे अब इसको में पुना यहां पर फिर से लिखे ले रहे हैं X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y बराबर तेहां पर आपका बचे का क्या यह बचे का दोस्त X debor U into cos U ठीक है दोस्त अब इसमे हम क्या कर सकतें इसमे हम 2 से गुड़ा कर देंगे और 2 से भाग कर देंगे कोई फरक नहीं पड़ेगा आपका X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y बराबर 2 से गुड़ा किया 2 से भाग किया 1 by 2 into 2 डीक है तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका ये sine u हो जाएगा, into ये आपका क्या हो गया? cos u हो गया, ठीका दोसथ? आपका ये किसका फार्मूला बन जाएगा? two sine u into cos u तो ये आपका किसका बन जाएगा? sine two u का आपका फार्मूला बन जाएगे जैसे sine to s का दोस्द फार्मूला होता था x into w upon PhD डिवर X प्लस Y डिवर U अपाँ डिवर Y बराबर 1 बाई 2 साइन 2 U ठीक दोस्त आपका है साइन 2 U का फार्टूला बन गया है और आपको पूरूफ करके क्या लाना था? आपको दोस्त यही पूरूफ करके लाना था, अगले मैं आपको दिखा भी देता हूं ठीक है तो इससे आपके पांच नमबर एकदम से fix होते हैं पांच नमबर आपके आपको proof करके तो क्या लाना था उसकी बात कर लेते हैं आप यहां पर देख सकते हैं आपसे proof करने के लिए क्या बोला गया था X into diva u upon diva x plus y diva u upon diva y बराबर 1 by 2 sin 2u तो देखिए आप proof करके क्या लिया है आप भी यही proof करके लिया हैं ठीक है दोस्त तो यही देखिए आप भी proof करके लिया है X into diva u upon diva x plus y into diva u upon diva y बराबर 1 by 2 sin 2u तो दोस्त पांच नमबर आपके यहां से fix होते हैं अब बात करते हैं next question की जो काफी important question बस इतने position मैं आपको बता दूँ उतने ही पढ़िये सिर्पाब मैं guarantee साथ बोला हूँ 40 प्लस नमबर आपको सबको दिलाऊंगा और आप लेकर भी आनेवल तो next question की बात कर लेते हैं ठीक है दोस्त तो अपना next question आ चुका देखने हैं यहाँ पर यदि u बराबर x square plus y square plus z square तो सिद्ध करो की x double u upon double s plus y into double u upon double y plus z double u upon double z बराबर 2u दोस्त इसको मैं दो तरह से आपको solve करके दिखाने वाला हूँ ठीक है पहले मैं बात करूँ बिना आयले प्रमे का प्रयोग किये हुए इस question को मैं solve करूँगा तो उसके बात किप आयले प्रमे का प्रयोग करके question को solve करूँगा आपको दो नो एथिट बताने वाला हूँ ठीक है तो आप क्या करेंगे सबसे पहले आप question को note कर लीजिए गा u बराबर x square plus y square plus z square ठीक है अब इस question को आप क्या करेंगे दोस्त एक बाइसका आप x के साप hωクlland कर लीजिए एक बार y के साप h क्या पूरे का उक्रप्रे कर लीजिए एक लिए जड़ के साप h Extreme कर लीजिए तो पहले एक बार x को साप hούμε क्या होगा यह आपका 2x हो जाएगा बाकि सेस्ट क्या हो जाएंगो दोस्त जीरो हो जाएंगी इसी तरह हम क्या करेंगे एक बार डिबर यू पॉन डिबर वाई का एक बार इसका हम किसका वाई के साफ़ेंगो तो यहां पर क्या हो जाएंगो दोस्त टू वाई बाकि सब कॉंस्टेंट हो जाएंगे इसके लिए इतना को समख में आ गया। आप दोस्त किया कीरेंगे। अब आप इसमें क्या करेंगे. दोनों मच्छो में X से उस ऐसे। वाले में Sz से बूड़ा करा दीज़ यगा, जड वाले में Z से बूड़ा करा दीज़ीगा कीषिए? अब देखें हम क्या करेंगे x से multiply करा देंगे दोनों तरफ ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा x स्कार जाएगा और y वाले में हम दोनों तरफ क्या क्या करेंगे y से multiply करा देंगे तो क्या हो जाएगा आपका x sorry यह आपका y debor u upon debor y बराबर क्या हो जाएगा यह आपको 2y स्कायर हो जाएगा ठीक है इसमें अब जेट वाले हम क्या करेंगे जेट से मल्टिप्लाइ करा देंगे दोह तरफ से क्या होगा जेट डेबर यू अपाण डेबर जेड बराबर 2y स्कायर इत्ता आपको दोह समझ में आगया अब क्या करेंगे इसको डाल दीजे आप समी करार नंबर 1 डाल दीजे इसको समी करार नंबर 2 डाल दीजे इसको समी करार नंबर 3 डाल दीजे क्या करेंगे समी करार नंबर 1 और समी करार नंबर 2 समी करार नंबर 1 प्लस सम करान नंबर 3, 3 को क्या करेंगे, आपस में जोड देंगे, ठीक है, जब आपस में जोड देंगे, तो क्या होगा, नीखिए, क्या बनेगा, प्लस बराबर क्या हो बनेगा आपका दोस्त? अब इधर वाले टरमिल को सबको जोड लीजिए, क्या हो जाएगा? देखिए, तू आपको पूरे सी गोमन दीख रहा है, तो क्या हो जाएगा? टू कॉमन अब में ले लिया, x square plus y square plus z square ठीक है दोस्त इतना आपको समझे आगे इसकी जगह पर दोस्त हम क्या लिश सकते हैं u लिख सकते हैं ने कैसे इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं ये u लिख सकते हैं न u रावा क्या x square plus y square plus z square तो इसकी जगाबर पूरे की जगाबर हम क्या लिश सकते हैं दोस्त यू लिख सकते हैं ठीक है तो यू लिख देंगे X debor U upon debor X plus Y debor U upon debor Y plus Z debor U upon debor Z बराबर 2U दोस्त आप देख सकते हैं सिर्फ आपको इतना ही प्रूफ करके लाना था जो कि हम प्रूफ करके लिया हैं कितनी आशानी से हमने यह अभी आपको बिना आयले प्रमय का यूज किये इस कुश्चन को सॉल्व करेंगे ठीक है तो आप यहाँ पर देख लेजी यह आ करेंगे तो कैसे करेंगे देखिए सबसे पहले आपका कुश्चन ता उसको लिप लेते हैं यू बराबर X स्कॉाइर प्लस Y स्कॉाइर प्लस Z स्कॉाइर ठीक है इतना आपको दिया गया था हम लोग क्या करने वाने हमने आपसे क्या कहा था जब भी आपको आपको अलर्स फ्लस Y एपॉन X का स्कॉाइर प्लस Z अपॉन X का स्कॉाइर ठीक है तो आपका इतना हो गया तो दोस्स की आपकी X की घात कितनी आई X2 तो यहाँ पर इसकी घाट कितनी होगी तो CDC कहने के मतलब क्या N बराबर 2 यह कितने घाट का फलाने यह दो घाट का फलाने आपको इतना पता चल गया अब लोग हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे दोस्त एक लाइन पर लिख देंगे ऐलर प्रमेशें दोस्त मैं इतना आपको बता खूhoo विश्यूस में आप डारेक्ट कर रहा हूं ऐलर प्रमेशें ठीक है तो यहाँ अब लोग लिख देंगे आईलर प्रमेशें एक है पस्ता लूग अपको समय आग pequeका वह पर में ग्स दोस्त, x, y होते हैं, तो हम लोग 2 तर्म लिखते हैं, जब यहाँ पर z भी तो 3 तर्म लिखेंगे, अलेस्ट पर महीं से, क्या होगा, X debor U upon debor X plus Y debor Y debor U upon debor Y plus Z debor U upon debor Z ठीक है बराबर क्या होगा? N U ठीक है दोस्ट यहाँ की आलर्र प्रेमे होती थी यहाँ पर आप काइंग सी यहाँ पर अभी तक दो थरम होते थे अभी तक तो आप सो Y तक जिले देशा है लेजइट भी दिया गए तो आप tipping आपको समझ में आ गया अब यहाँ पर हम क्या करेंगे बी刚 लिप हुं पता पहले से चल चुपी है its कि ग्रपृजब देंगी अभी यहाँ फी के आफ u upon debor x plus y debor u upon debor y plus z debor u upon debor z इसको यहाँ पर काट दीजिए यहाँ सेटा कर यहाँ पर लिख दीजिए हमने n की वैलूर दीट 2 और u आपका यह ऐसे ही था तो हमें क्या है यहाँ हमने सिर्फ आयलर प्रमे की सहायता से दोस्त इसको दो लाइनों में प्रूफ करके आपको दिखा दिया आपको क्या प्रूफ करना था एक्स debor u upon debor x यही आपको प्रूफ करना था जो कि अबने अभी आपको इसमें प्रूफ करके दिखाया था जैसा कि आप यहाँ यह देख सकते हैं ठीक है तो इसको मैं आयले प्रमय की शाय से कितने सिर्फ दो लाइनों उब प्रूव कर जिए कितनी आसानी से तो आप आयले प्रमय की शाय। सारे question को बहुत simple दरह से solve कर सकते हैं दोस्त एक important question और बचा उसकी बात कर लेते हैं उसके बाद आपका जो यह chapter पूरा finish होता है यह से ठीक है दोस्त अपना new question आ चुका है U बराबर log X की power 4 plus Y की power 4 upon X plus Y बराबर तो सिद्ध कीजिए कि आपको एक फ्रूस परक लाना है देखिए कैसे लें आपको इस्टुरेंट यहाँ पर लॉक देखनेंगे तो पहले ही वो डर जाएंगे यह तो भज़िए यहाँ पर log आ गया यह भाम से question solve नहीं होने वाला है आपको दिखा दूँगा ठीक है अब यहाँ पर 10 या साइंट इन्वर्स वालो कोई function होता था तो हम लोग उदर भेज देते लॉक को तो उदर भेज नहीं सतके तो आप लोगों ने एक चीज पढ़ी होगी क्या पढ़ी थी जैसे यहाँ पर पोई सिर्ड दिया होता था तो हम लोग क्या था था लॉग एकस बराबर لॉग वाई ठीक है तो क्या होता। जो यहाँ पर base E होता था वो क्या हो जाता था e की जो power थी वो x हो जाता था e की power x बराबर y इसको मितना लिख सकते थे इसी तरह हैं अब हम लोग क्या करें जो log है उसको क्या लिख सकते हैं देखी क्या लिख सकते हैं ये लिख सकते हैं e की power u बराबर x की power 4 plus y की power 4 upon x plus y देखी कितना simple था इतना लिख सकते हैं न इस तरह के इसाब से जैसे यह लोग लिखते थे तो इतना आपको समझ में आए अगर हम इसके आगे की बात करें तो हम लोग फिर से क्या करेंगे इसको हम लोग अभी solve कर लेंगे इसको हम लोग किसके बरवर मान लेंगे दोस्त हम V बरवर मान लेंगे देटा हमको बताया था अब क्या करेंगे इसके में पहले घात बता करने पड़े घात बता करने के लिए मैं क्या करना पड़ेग Engagement जो सबसे बड़ी पावर ओला function होगा उसको common लेंगे, x की पावर को जब common ले लेंगे तो आपका क्या बचेगा, 1 प्लस y की पावर 4 और x की पावर 4, यह आपका बच जाएगा, इतना आपका बच जाएगा, अब रिधन नीचे आपका क्या बचेगा, जब यहाँ नीचे से x common ले लेंगे, तो आपका क्या बचेगा, 1 प्लस y अपावर अपका बच जाएगा, इतना आपको समझ में आगया, तो यहाँ पर आप सीधर सीधर लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, जो आपकी कितने घाती फलन है, यह न बराबर इसकी जो पावर कितनी आजाएगी, 3 कहने का मतलब कि यह x और y में, x और y में 3 घात का, 3 घात का शमझाती फलन है, ठीक है तो तीन घात का समझाती फलन हो जाएगा न, आपको इतना समझ में आगया, बिल्कुल क्लियरली समझ में आजाएगा, अब हम लोग क्या करेंगे, आपर हम लोग आईलर प्रमे का यूज करेंगे, क्या करेंगे, लिख दीजिए, आईलर प्रमे से, कोई भी क्विश्चिन आपका काट नहीं सकता है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल जैसे step by step बता जाते हैं, वैसी ही मैं आपको बता रहा हूँ, आपको बिल्कुल ऐसी ही करना है, बोल्ड एक्ज देवर x प्लस y देवर v upon देवर यहां पर क्या हो जाएगा? !! बराबर क्या हो जाएगा? आपकी अलर प्रमे अन वी वैसे यहां पर यू होता था जब हम यू मौन देंगें, लेकिन यहां पर हम ने क्या माना है? दोस्ट, बमाना है x into e की पावर डिवर e की पावर u upon डिवर x plus y डिवर e की पावर u upon डिवर y बराबर क्या हो जाएगा n की वैली दोस्ट आपी इतनी 3 है तिया आप क्या लिख देंगे 3 और v बराबर क्या है e की पावर u इतना आपको समझ में आ गया है अब इसकी आगे की बात कर लेते हैं ठीक है दोस्ट यहां तक आपको समझ में आगे अब हम लोग क्या करेंगे इसका हम लोग differentiation कर देंगे x e की पावर u का आपका क्या होता है e की पावर u ही होता है लेकिन हम क्या करते हैं जब तक u वाला जो होता है अब नहीं आज़े तक तक करते हैं तो इसका क्या होगा debor u upon debor x हो जाएगा फिर यहां पर plus लगाएंगे यह यह हो जाएगा आपका e की पावर u का क्या होगा e की पावर u का और जब तुना हम लोग u का करेंगे तो क्या होगा आपका debor u upon debor y बराबर दोस्व क्या होगा आपका 3 e की पावर u अब हम लोग क्या करेंगे यह तो हम दोनों पच्छों में e की पावर u से भाग देते हैं या फिर e की पावर u इधर से common ले ले खिक हो तो क्या होगा e की पावर u जो हमने common लिया x debor u upon debor x plus y तो आपका बच जाएगा बराबर 3 E की पावर U यहां तक आपको समझ में आ गया दो हम लोग क्या करेंगे इधर इंटू में जो अधर क्या हो जाएगा बटे में जाएगा तो यहां पर आपका क्या बचेगा X डिबर U अपाउन डिबर X फ्लस Y बराबर 3 इधर इंटू में था दोस्ते इधर किसमें आएगा बटे में आएगा इकी पावर U इससे यह आपका यह कड़ जाएगा तो आपका दोस्त आप बचेगा X डिबर U अपाउन डिबर X प्लस Y डिबर U अपाउन डिबर Y बराबर 3 तो आपको दोस्त क्या प्रूफ करके लाना था आपको यही प्रूफ करके लाना था ठीक है देखे जो कि हम ले आएए X डिबर U अपाउन डिबर X प्लस Y डिबर U अपाउन डिबर Y बराबर 3 आपको यही प्रूफ करके लाना था जो कि हम देखी यहां पर लिया है ठीकर दोस्त तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही बस एक कोश्चन अप लोगों वोंबर्ग पर दे रहा हूं बहुत जाब जाब सिंपल कोश्चन है उस कोश्चन को आप लोग करेंगे ठीक है देख लेते हैं को क्वेश्चन आपका कहा अब लिख देता हूं ऐसी कोश्चन मैंने आपको बताया था एकस डॉर इंटू डेबर यू अपउन डेबर एकस प्लस वाई डेबर यू अपउन डेबर यू अपन डेबर यू जेड बर लाबर thick यू तो तो दोस्त आपको ये प्रूफ करेंगे आप अभी ऐसे कोश्चन तो मैंने एक जो आपका थार्ड क्वेशन तो वो सॉल्व कराया था आएसी इस क्वेशन को आप लोग हमें सॉल्व करके हमारे वाटसप गरूप पर और टेलीग्रम गूप पर या फिर हमें सेंड करेंगे और दोनों को जॉइन कर लिजिए को फटाफ़ट सारे आपको बहत्रीन ट्रिक्स के साथ और एक बहत्रीन वीडियो के साथ मिलेंगे ठीक है